कानूनों को लेकर कांग्रेस की रैली होने जा रही है। राहुल गांधी कृषि कानूनों के विरोध में पंजाब से रैली की शुरुआत करेंगे। कांग्रेस रैली को लेकर के विधायक सुखपाल खैरा ने हमारे संवाददाता से खास बातचीत करी है। सुखपाल खैरा ने रैली को लेकर के कहा कि कांग्रेस अपने राजनीतिक लाभ के लिए रैली निकालने जा रही है। उन्होंने किसान की समस्या से उनको कोई मतलब नहीं है। साथ ही सुखपाल खैरा ने यह भी कहा कि इस रैली से केवल ट्रैफिक जाम की समस्या पैदा होगी, इससे किसानों का कोई भला नहीं होने वाला। तो वहीं पंजाब स्कॉलरशिप घोटाले को लेकर के एसआईटी ने कैबिनेट मंत्री साधु सिंह को क्लीन चिट दे दी है और अमरिंदर सिंह अपने मंत्री को बचाने का काम कर रहे हैं।
केंद्र सरकार द्वारा पारित किए गए कृषि कानून बिल का हर तरफ आंदोलन देखने को मिल रहा है। इस बिल को लेकर जहां पूरे देश में आंदोलन जारी है, तो वहीं पंजाब में अकाली दल द्वारा भी एक रैली निकाली गई थी और आने वाले दिन में जो है कांग्रेस द्वारा ट्रैक्टर रैली निकाली जाने वाली है। तो इस तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ पंजाब एकता मंच के प्रधान सुखपाल सिंह खैरा है। खैरा सर, अभी इस बिल को लेकर इसका हर जगह जो है वो रोष देखने को मिल रहा है और अभी जो है वो अकाली दल द्वारा भी है रैली निकाली गई है, तो आप उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, जो तो अ, अ, किसान के जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो असल विरोध है वो लोग कर रहे हैं सारे देश में, पंजाब में, हरियाणा में, क्योंकि अ, इन लोगों ने एक जेन्युइन प्रोटेस्ट खड़ा किया और काफ़ी दिनों से अ, रेल गाड़ियों को रोक रहे हैं और अ, जो धरने प्रदर्शन जो बिल्कुल ज़बरदस्त जो पॉलिटिकल पार्टी कर रही हैं वो अपनी वोटों की राजनीति के लिए कर रहे हैं। जैसे अकाली दल ने उस दिन किया, एक दिन अमृतसर से अकाल तख्त साहब से इतना महान स्थान से मार्च निकाला तो पंजाब के गवर्नर को मिलना है, तो आप तो वो पांच लोग लेकर के मिल सकते थे, जो भी आपने गवर्नर को बोलना है। गवर्नर क्या चीज है? गवर्नर एक केंद्र की सरकार का अपॉइंटेड एजेंट है। अगर अकाली दल ने मार्च निकालना था तो जाते प्राइम मिनिस्टर दिल्ली जाते, प्रधानमंत्री के निवास के बाहर बैठते और तब तक ना उठते जब तक प्रधानमंत्री उनकी बात ना मान लेते। और जो एक दिन उन्होंने मार्च निकाला, सारी ट्रैफिक डिसरप्ट की, करोड़ों रुपए का खर्चा किया और जब चंडीगढ़ पहुंचे रात को, शाम को, आ, पुलिस ने हरसिमरत बादल और सुखबीर बादल और बिक्रम मजीठिया इनको बोला आपको हमने अरेस्ट किया, ये खुद चल के उनकी गाड़ियों में बैठ के थाने चले गए। बाद में उनके वर्कर्स को लाठीचार्ज किया, पानी की बौछार की, उनको बहुत बुरी तरह पीटा। ये किस तरह के लीडर हैं कि जो अपने वर्करों को ले तो आते हैं लेकिन पिटवाते हैं और आप निकल जाते हैं चोर दरवाजे से।
सर, एक और आज पंजाब जो स्कॉलरशिप घोटाले मामले को भी लेकर धर्मसोत जी को जो है वो क्लीन चिट दे दी गई है, इस पे आप क्या कहेंगे?
ये सारे।
प्री मेडिटेटेड इंक्वायरीज होती हैं। जिसकी भी सरकार है, किस कि जो भी राज्य है, अगर सरकार का कोई मिनिस्टर किसी किसी घोटाले में आ रहा है तो ये इंक्वायरी जो लगाते हैं अपने अफसरों की। अब पंजाब में तो चीफ सेक्रेटरी को ही इंक्वायरी बोली थी ना अमरिंदर सिंह ने, चीफ सेक्रेटरी ने तीन और अधिकारी को बोल दिया। वो अधिकारी किसके नीचे हैं? वो चीफ सेक्रेटरी के भी नीचे हैं, चीफ मिनिस्टर अमरिंदर के भी। उनको सिर्फ बुला के बोलना है कि आप इंक्वायरी जो मर्जी करें, लेकिन मेरे मिनिस्टर को क्लीन चिट मिलनी चाहिए। ये तो पता ही होता है। राणा गुरजीत का जो मामला माइनिंग का उठा था, आठ महीने अमरिंदर सिंह ने उस, उसको दस बार क्लीन चिट दी। तो वो तो जब हमने रोज कोई नया तथ्य पेश करना और नया एविडेंस लाना और उसके बाद इनको मजबूर होकर के उस मिनिस्टर को ड्रॉप करना पड़ा। सो ये गवर्नमेंट की जो भी इंक्वायरीज है, they just a farce, they just eye wash, इसमें कभी कुछ नहीं निकलता। अगर ऑपोजिशन, क्योंकि आज ऑपोजिशन में जो बने हुए हैं झाड़ू के लोग, इनमें इतनी जान ही नहीं है कि धर्मसोत के मामले को इतना जोरदार तरीके से उठाते कि उसको रिजाइन करना पड़ता। डेमोक्रेसी में जब तक आप सरकार की गलत नीतियों को पूरा प्रचारित नहीं करेंगे और लोगों में एक पूरा बड़ा, जैसे अब, अब किसानों ने एक वेव खड़ी कर दी है, मोदी साहब को अल्टीमेटली झुकना पड़ेगा। इस तरह से अगर ऑपोजिशन पंजाब की धर्मसोत के करप्ट मुद्दों के ऊपर अमरिंदर सिंह के खिलाफ एक मुहाज खड़ा कर पाते, फिर तो उसका इस्तीफा होना था। अब तो अमरिंदर सिंह तो बचाएंगे अपने मिनिस्टर को। धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ पंजाब एकता मंच के प्रधान और कृषि कानून को लेकर इनके द्वारा जो है कैप्टन सरकार को कुछ सुझाव भी दिए गए हैं और इनका कहना है आर या पार की जो लड़ाई है वो लड़ी जाए। चंडीगढ़ से कैमरा पर्सन रवि यादव के साथ कविता सैनी, जनता।